Hello traders and welcome to the studio. Members, Axis Bank को आज के दिन हमने ट्रेड किया था। इस स्टॉक को सिलेक्ट कैसे हमने किया था, डे टाइम फ्रेम के लेवल्स क्या थे एंड लोअर टाइम फ्रेम के लेवल्स क्या थे। सपोर्ट लाइन ये हमारी लोअर टाइम फ्रेम की थी, वही रिपीटेड चीज़ जो कि ऑलरेडी सभी वीडियोस के अंदर हम डिस्कस कर चुके हैं, सेम पॉइंट्स वही है, इसको भी देखने की कोशिश कीजिएगा। बस क्या होता है कि ट्रेड्स दूसरे होते हैं तो हर दिन का एक्सपीरियंस हमारा दूसरा होगा। जैसे कि ये एक सपोर्ट लाइन है, प्रॉपर एक सपोर्ट लाइन है, हमें कुछ नहीं करना है, जस्ट वेट एंड वॉच। जैसे ही प्राइस हमारी सपोर्ट लाइन को देखिए, यहाँ पर कुछ एक एरो बना देते हैं, जैसे कि एक ये सपोर्ट अप, अगेन सपोर्ट, फिर से अप, फिर से सपोर्ट, फिर से डाउन, फिर पूरे समय मार्केट डाउन साइड की तरफ रही। सिक्सटीन एंड एटीन को मार्केट वापस से देखिए ऊपर की तरफ गई है और सेम लेवल पर इसने सपोर्ट लिया। आज जो स्टॉक हमको मिला है एक्सिस बैंक, ये एग्जैक्ट इस सपोर्ट के ऊपर था, यहाँ से, जिसको ब्रेक करने के बाद में स्टॉक नीचे की दिशा में गिरा था। तो बहुत प्यारा और बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया था। इसका डिलीट कर देते हैं, वापस चलते हैं। देखिए डे टाइम फ्रेम पर, डे टाइम फ्रेम पर दो कैंडल्स कल की हैं हमारी और उसके पहले की। जैसे देखिए एक हमारा अगर सपोर्ट लाइन हम यहाँ पर ड्रॉ करें तो देखिए ये पूरी एक सपोर्ट लाइन है। इसका इसका कलर चेंज करते हैं पहले, तो इसको डार्क करेंगे थोड़ा सा ब्लूइश में, इसको डार्क कर देते हैं। ओके, ये डार्क। ओके, अब देखिए कि प्राइस किस तरह से सपोर्ट ले रही है। ये जो बड़ी सी सिक्सटीन्थ की कैंडल हमारी बनी, सिक्सटीन्थ ऑफ जैन की कैंडल, प्राइस ने डाउन साइड की तरफ मूव दिखाया और वापस प्राइस ऊपर की तरफ चला गया, है ना। यहाँ से देखिए फिर से प्राइस उसी लाइन पर सपोर्ट ले रहा है और आज मार्केट ने उसी ब्लूइश जो अपनी रेंज है उसको नीचे की दिशा में ब्रेक किया था। अब जैसे देखिए ये हमारी एक वॉल्यूम्स अप साइड की तरफ, प्राइस डाउन साइड की तरफ। यहाँ भी देखिए वॉल्यूम अप साइड की तरफ, प्राइस भी अप साइड की तरफ, फिर से वॉल्यूम अप साइड की तरफ, एंड प्राइस क्या कर रहा है, एक मदर कैंडल के थ्रू एक ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है। सो अभी देखेंगे इसको, एक एक कैंडल को देखने की कोशिश करेंगे। प्राइस ने इसी मदर कैंडल का ब्रेकआउट डाउन साइड की तरफ दिखाया था। वापस से फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाते हैं एंड अपनी इस रेंज को कर देते हैं डिलीट। काफ़ी सारी चीज़ें जो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एंड एक प्रॉपर price action का कोर्स वो आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे। उस जगह पर आप जाओ और देखोगे कि price action को अगर आपको ट्रीट ट्रीट करना है और बेसिक लेवल पर ना बहुत आपको फ़ायदा दिखेगा। सो यहाँ पर आते हैं, सबसे पहले अपनी ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं एंड पोजीशन बुक ओपन करेंगे। पोजीशन बुक में ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है eleven thousand eight hundred and fifty eight rupees का प्रॉफिट है। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। तीस रुपये का प्रॉफिट बाद में हमारा ऐड हुआ था, कुछ गलतियाँ हुई थी हमारी, अभी उसको देखेंगे ऑर्डर बुक में आपको दिखेगा। सो इलेवन थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट है एंड वापस से ऑर्डर बुक में चलते हैं। ऑर्डर बुक में आप देखिए टोटल पाँच ऑर्डर्स हमारे लगे हुए हैं। तीन तो हमारे बेसिक ऑर्डर्स हैं जो स्टॉप लॉस, एंट्री और टारगेट के ऑर्डर्स होते हैं इसको ओके। और अप साइड के जो दो ऑर्डर्स आप देख रहे हो, हमें निकलना था जिस लेवल पर, हमें प्राइस को मॉडिफाई करना था, बट वो मॉडिफाई नहीं हुआ, उसके लिए नया ऑर्डर लग गया, जिस वजह से यहाँ पर हमें एक एंट्री और एग्जिट का ऑर्डर फिर से निकालना पड़ा, फिर से लगाना पड़ गया। सो यही अच्छा हुआ कि उसमें पाँच या दस पैसे का कुछ प्रॉफिट हमारा इंक्रीज़ हो गया था, मतलब प्रॉफिट में निकले थे। सो उतनी ब्रोकरेज तो अपनी जाएगी ही जाएगी, बट ये अच्छी बात रही कि हम लॉस में नहीं निकले। वापस से पोजीशन बुक में चलेंगे एंड ओवरऑल ठीक ठाक आज का प्रॉफिट इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास का है, which is enough, intraday sessions के लिए इनफ है।
सो, अभी चलते हैं स्टॉक्स के ऊपर, अपने आज के ट्रेड के ऊपर एक एक चीज़ डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। Entry point, stop loss point, target point, day time frame के लेवल, स्टॉक सिलेक्शन का पॉइंट, उसका ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन, एक एक चीज़। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अगर चैनल पर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। एक चीज़ तो ये कि बजट आने वाला है, तो इस वक्त की जो मार्केट चल रही है बहुत ज़्यादा रेंज बाउंड मार्केट है। इस बीच में अगर आपके स्टॉप लॉस जा रहे हैं, जैसे आज हमने एक स्टॉक दिया था अपने प्राइवेट ग्रुप में, हिंदुस्तान यूनिलीवर। हिंदुस्तान यूनिलीवर को डे टाइम फ्रेम के ऊपर हमें बाई करना था। ये वाला जो एरिया था इसका आज के ट्रेडिंग सेशन का हाई, इसके ऊपर हमें बाई करना था, बट प्राइस ने पूरे दिन बाइंग का कोई सिम्टम ही नहीं दिखाया। यहाँ पर भी देखिए मार्केट एक बार में ऊपर गई फिर से नीचे की तरफ गिर गई। यहाँ पर चाहिए था हमें कि प्रॉपर एंट्री का सिग्नल हमारा फॉर्म हो जाए, उसके बाद में हम अपना कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करें। हिंदुस्तान यूनिलीवर को भी हम पूरे दिन वॉच करते रहे, इसने मौका नहीं दिया। इसके बाद में एक्सिस बैंक हमारे पास आया था फटाफट स्टॉक स्क्रीनर से, जैसे कि इलेवन यहाँ पर फटाफट ओपन कर लेते हैं, फटाफट stock screener. Okay, so first number पर ही था, सबसे ज़्यादा वॉल्यूम के ब्रेकआउट इसके अंदर हुए थे। क्या करोगे आप, सीधे एन कॉलम में आने के बाद में हम लोग इसको जेड टू ए कर देते हैं। आप देखो एक्सिस बैंक सबसे ऊपर है और ए कैटेगरी का स्टॉक है। ट्रेड करना सबसे आसान, सबसे ईजी होता है इसको। आप यही मान के चलो कि अगर यहाँ पर एक सही सेटअप हमको मिल गया ना, तो बहुत ज़्यादा चांस है नाइन फिफ्टीन के हाई एंड लो के पास से ही हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो एक्सिस बैंक यहाँ से, बाकी और भी सारे स्टॉक्स थे, बट कोशिश हमने की कि बैंकिंग सेक्टर को कोई एक स्टॉक उठाया जाए। हालांकि ये बहुत ज़्यादा रिस्की था, रिस्क इन द सेंस के वॉलेटाइल बहुत था, तो इस वजह से जो ग्रुप में हमने शेयर किया, आज जो स्टॉक हमने शेयर किया था हिंदुस्तान यूनिलीवर को शेयर किया था, जिसने पूरे दिन हमें कोई मौका नहीं दिया ट्रेड करने का। एक्सिस बैंक ने अच्छा मूव दिखाया। सो एक्सिस बैंक को हमको कहाँ से मिला था, फटाफट स्टॉक स्क्रीनर से। अब आते हैं स्टॉक्स के ऊपर। अब देखिए स्टॉक तो हमारे पास आ गया, इसको अब करना क्या है, डे टाइम फ्रेम के लेवल लेवल पर आकर के सबसे पहले इसके लेवल्स में आइडेंटिफाई कर लेना है। कुछ मत कीजिए, कुछ मत कीजिए, कोई भी स्टॉक ट्रेड करना है ना आपको, सिंपल वे में हम देख रहे हैं। अब देखिए मार्क करने की जो टेक्निक्स हैं, प्राइस क्या कर रहा है, इसने अपने पुराने सपोर्ट्स को, अब देखिए यहाँ पर आपको एक सपोर्ट नज़र आएगा, प्राइस ने अपने इस सपोर्ट को हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेक किया। ये वाला जो सपोर्ट एरिया था ना, इसको हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेक किया यहाँ। अब एक चीज़, प्राइस हमारा हाई वॉल्यूम के साथ नीचे की दिशा में गिर रहा है यहाँ पर। इसके बाद में क्या होना चाहिए, अगर हाई वॉल्यूम के साथ गिरा तो प्राइस ने इस वाली कैंडल के नीचे मूवमेंट दिखाना होगा और यहाँ से फिर इसको डाउन साइड की तरफ का मूवमेंट करना होगा, जो कि इसने नहीं किया। जिस कैंडल में सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी की कैंडल इसने अपना सपोर्ट ब्रेक किया था ना, अब इस सपोर्ट के बाद में क्या हो रहा है, इस कैंडल ने एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी। यहाँ पर देखिए ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए पॉइंट्स कितने बन गए हमारे, जो पॉइंट ऑफ एक्शन बने वो कितने बने। एक तो वो जगह जहाँ पर सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी की कैंडल ने ब्रेकआउट किया, यानी कि सपोर्ट एरिया, इसको कर देते हैं डिलीट। ओके, अब ये सपोर्ट जो ब्रेक कर दिया, इसके बाद में सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी की कैंडल का लो पॉइंट, ये वाला पॉइंट, और इसके बाद में इसका हाई, मतलब कि तीन पॉइंट्स हमारे पास बन गए प्राइस के एक्शंस लेने की जो जगह बन जाएंगी हमारे, पॉइंट ऑफ एक्शन जिसको बोलते हैं। तो एक, दो और तीन।
ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो इन तीन जगह से ही हमें करना है, अदरवाइज हम कहीं से ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे नहीं। कोई भी स्टॉक आप उठा लो, उसके अंदर सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये हो जाता है। अब जैसे हिंदुस्तान यूनिलीवर ही था, डे टाइम फ्रेम पर जब हम इसको देखेंगे तो डे टाइम फ्रेम पर देखिए इसने क्या किया था, एक रेजिस्टेंस फॉर्म किया था, है ना। मार्केट अपने इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रही है, इसने एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी। वॉल्यूम आप देख लो, वॉल्यूम्स भी ठीक ठाक आई है, प्राइस नीचे की तरफ आया है। एंड यहाँ पर क्या हुआ, इस रेंज के अंदर कल की मार्केट ने क्लोजिंग दिखा दी यहाँ पर। इस वजह से हमने इसके अंदर बाइंग का ऑर्डर एग्जीक्यूट करने को बोला था, क्योंकि अगर प्राइस हमारा प्रीवियस टू प्रीवियस डे के हाई के ऊपर निकल जाता तो एक अच्छा मूव देखने को मिलता। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाइए एंड यहाँ पर देखिए, यही हमारा आज के सेशन का लो था, जिस वजह से हमने ये स्टॉक दिया था ट्रेड करने के लिए। हालांकि कोई इसने कंफर्मेशन हमें नहीं थी, कोई कंफर्मेशन। और इसके ऊपर अगर मार्केट निकलती ना तो ये जो गैप अप है इस वाली कैंडल से यहाँ तक के इसके टारगेट हो सकते थे। हिंदुस्तान यूनिलीवर को अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रख लो आप, कल इसको वॉच करो, देखो अगर लग रहा है ना आपको 2605 के ऊपर अगर प्राइस ने आपको बाइंग के सिम्टम्स दिखाए, आपको आपकी entry confirmation मिल रही, hundred and one percent, hundred and one percent कहना गलत होगा, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम यही होगा कि प्राइस 2640 यहाँ तक का टारगेट आपको दिखा देगा। प्रोबेबिलिटीज़ आर वेरी हाई कि प्राइस अपना ये वाला गैप फिल करेगा ही करेगा, उसको करना होगा। तो यहाँ तक का टारगेट आप इसको बना सकते हो। हम भी इसको वॉच करेंगे, अगर ये हमें सही लेवल पर मिल गया मार्केट कंडीशंस के अकॉर्डिंग तो हिंदुस्तान यूनिलीवर को भी हम ट्रेड करेंगे और इस लेवल से ही ट्रेड करेंगे, बाई साइड में ही ट्रेड करेंगे। अब वापस से आ जाते हैं एक्सिस बैंक के ऊपर। तो एक्सिस बैंक में हमें पॉइंट ऑफ एक्शन समझ में आ गया कि इन तीन जगह से ही हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना होगा। अब आ जाएंगे हम लोग सीधे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। अब फाइव मिनट पर आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो सबसे पहली चीज़ जो यहाँ पर आपको समझ में आएगी वो है थ्री मिनट के टाइम फ्रेम पर हमारी एंट्री के कंफर्मेशन। इन लाइन को हम कर देते हैं डिलीट, क्योंकि आज जो ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया वो थ्री मिनट्स का टाइम फ्रेम था इंगल्फिंग कैंडल के according. Engulf in the sense कि प्राइस ने हमारे लेवल को और 915 की कैंडल के लो को ब्रेक किया हाई वॉल्यूम के साथ में। यहाँ पर देखिए ये वॉल्यूम आई है, 915 के कैंडल के नीचे मार्केट ने मूवमेंट दिखाया। यहाँ से वापस देखिए जब प्राइस हमारा अप साइड में जाने लगा, अप मूव जैसे ही इसने दिखाया तो इस जगह पर क्या हुआ ना, एक इंगल्फिंग कैंडल फॉर्म हो गई, मतलब प्रीवियस कैंडल को पूरी तरह से क्लोज कर लिया गया, इंगल्फ कर लिया गया। और यहाँ पर प्राइस ने क्या किया, एक मदर कैंडल फॉर्म करके अप साइड की तरफ का मूवमेंट दिखाया। अब डे टाइम फ्रेम पर तो हमें मालूम ही है कि ये बियरिश है। कैसे डे टाइम फ्रेम पर ये कैसे हम कह सकते हैं कि ये बियरिश है, इसके अंदर में शॉर्ट सेलिंग ही करनी है। आज की मॉर्निंग का निफ्टी का मूव आप देखोगे उससे भी आपको समझ में आएगा। इसके अलावा ये एक बड़ी सी हमारे पास सिक्सटीन ऑफ जनवरी की कैंडल है। प्राइस को अगर बुलिश होना है, ये तो नॉर्मल सी बात है ना, प्राइस को अगर बुलिश होना है तो अपनी इस कैंडल के हाई के ऊपर निकलना होगा ना। एक दो तीन चार पाँच, पाँच दिन से मार्केट हमारी रेंज के अंदर है। अगर इसे बुलिश होना है तो इसको तो ऊपर की तरफ जाना होगा।
बट प्राइस इस लेवल के ऊपर ना जाते हुए आज इसने डाउन साइड की तरफ का मूवमेंट्स शिफ्ट कर दिया, है ना। और प्राइस ने प्रीवियस डे का लो ब्रेक किया, प्रीवियस टू प्रीवियस डे का लो ब्रेक किया और उस सपोर्ट पर आकर के ट्रेड करने लगी जिस सपोर्ट को सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी की कैंडल ने ब्रेक किया था। हमने कहा था ना कि ये रीड करना, एनालिसिस करना बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, इतना टाइम थोड़ी नहीं लगता है हमको एनालिसिस करने में। वो देखो चार्ट को, दो चार कैंडल्स आप पढ़ोगे आपको समझ में आ जाएगा, हाँ किस तरह से एनालिसिस हमने की, क्या रीड की। इसको जब एक्सप्लेन करने आते हैं तो ये टाइम कंज्यूमिंग एक वो बन जाता है, यहाँ पर टाइम लग जाता है। कोई भी, अब जैसे आज जो हम सीरीज़ आपको शेयर करेंगे ना, एक्चुअली वो एक वेबसाइट है, ये आईजी, यहाँ पर आपको बिगनर एक, एक, एक ये मान करके चलो आप कि शुरुआती फेज़ में अगर आप हो, price action को समझना है, price action छोड़ दो, आपको मार्केट को अगर समझना है ना, आप इस पूरी सीरीज़ को पढ़ लो। इसमें पीडीएफ हैं, वीडियोज़ हैं, बहुत सारी एक्सरसाइजेज इसके अंदर दी गई, दी गई हैं, कैंडलस्टिक्स के पैटर्न्स हैं, price action के पैटर्न्स हैं। आप यकीन मानो इस पूरी सीरीज़ को आप देख लो, एक बेसिक लेवल की जानकारी आपको मिल जाएगी। कहीं किसी के पास आपको दौड़ भाग नहीं करनी पड़ेगी कि शुरुआती फेज़ में हम हैं, मालूम नहीं कि मार्केट क्या होता है या किस तरह से बिगनर लेवल पर, बिगनर तो छोड़ो आप कुछ एक्सपीरियंस हो ना तो भी ये सीरीज़ आपको देखनी चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि हमने जितने वीडियोज़ के देखे ना सारे के सारे क्वालिटी वीडियोज़ हैं, फ्री में अवेलेबल हैं। ये चीज़ें क्यों नहीं मालूम है आप लोगों को? जैसे ही हमें ये मालूम पड़ा कि यहाँ पर ये सब कुछ हो रहा है, या फिर जो वीडियोज़ हैं, कई सारे कोर्सेज हैं, फंडामेंटल्स हैं, यहाँ पर हैं, रिस्क मैनेजमेंट आपको बताया है, इसमें स्टॉक मार्केट का पूरा एक बेसिक स्ट्रक्चर समझा दिया गया है, ये तो आपको मालूम होना चाहिए ना, सबसे पहले इसे ग्रैब करना होगा। तो जाइए उसको देखने की कोशिश कीजिए, ये कोई पेड प्रमोशन वगैरह नहीं है, हमें तो मालूम भी नहीं है क्या है। ये आई जी डॉट कॉम की वेबसाइट है अपनी, है ना, इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। आई जी डॉट कॉम की वेबसाइट है, बस यूं ही बैठ करके हम देख रहे थे भी चार पाँच दिन पहले, हमें समझ में आया, फिर हमने देखा, समझा इसको, अच्छा अच्छी चीज़ है, ये तो मालूम होनी चाहिए आपको, तो इसको देखिए आप, बहुत बहुत हेल्पफुल है ये। अब आ जाते हैं वापस स्टॉक के ऊपर। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ ना, ये सपोर्ट एरिया बन गया हमारा, और प्राइस ने प्रीवियस डे और प्रीवियस टू प्रीवियस डे का पूरा लो ब्रेक कर दिया, है ना। अब प्राइस हमको मिला है सपोर्ट पर, ऊपर की दिशा में जाना है तो प्राइस को क्या करना होगा, जब ये प्राइस प्रीवियस डे का लो ब्रेक कर रहा है तो इसके अपोजिट प्रीवियस डे का हाई ब्रेक करना होगा, या even previous to previous day का हाई ब्रेक करना होगा, या फिर उसके पहले का हाई ब्रेक करना होगा। बट प्राइस हाई को प्रोटेक्ट कर रहा है एंड लोज को ब्रेक कर दिया इसने मॉर्निंग में, है ना। इस वाली कैंडल का भी लो ब्रेक कर दिया, प्राइस लो को ब्रेक कर रहा है। ये तो सिम्टम्स होते हैं समझने के कि मार्केट कर क्या रही है, इसको ट्रेंड किस तरह से हम आइडेंटिफाई करते हैं। बाकी और भी बहुत सारी टेक्निक्स हैं, आप ट्रेंड आइडेंटिफाई कर सकते हो स्टॉक्स का बहुत आसानी के साथ, बहुत आराम से। लोग भागते हैं, वो डेरिवेटिव्स में भागेंगे, वो ऑप्शन में भागेंगे, वो फलाने, मतलब तरह तरह के सेगमेंट्स में भागते हैं। चाहिए क्या, दिन का दो चार पाँच हज़ार रुपये बन जाए बहुत है। हम क्यों निफ्टी और इवन बहुत से लोग तो बैंक निफ्टी में भागते हैं ट्रेड करने के लिए, क्या वही ट्रेड किया जाता है? इन सबको देखो, समझने की कोशिश करो ना, यहाँ पर आपको बहुत अच्छी तरह से मैनेजमेंट करने का मौका मिल जाएगा, टाइम मिल जाएगा। हर तरह से इक्विटी trading आपके फेवर में ही काम करने की कोशिश करेगी, बस एक सही पॉइंट मिल जाए ट्रेड एग्जीक्यूट करने का, एक सही एनालिसिस मिल जाए, रीडिंग मिल जाए, है ना। अब ये तो बात होगी डे टाइम फ्रेम की। अब आ जाओ आप लोअर टाइम फ्रेम पर।
लोअर टाइम फ्रेम पर देखिए क्या चीज़ें हुई हैं। इस लाइन को हम कर देते हैं डिलीट। ओके, ये हमारे पास कुछ पॉइंट्स निकल के आ गए। एक काम कीजिए, यहाँ से भी जो हमने मार्किंग की थी वो की थी थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। ये बना देखिए, एक मदर कैंडल को प्राइस ब्रेक करके ऊपर की दिशा में जा रही है, बाय तो करना ही नहीं है। जब डे टाइम फ्रेम पर हमको मालूम है कि स्टॉक नीचे की तरफ गिर रहा है एंड लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस ने अपने रेंजेस को नीचे की दिशा में ब्रेक कर दिया। अब देखिए क्या हो रहा है, मदर कैंडल को ब्रेक करके प्राइस ऊपर की तरफ गई एंड यहाँ पर फिर से एक बियरिश मूवमेंट दिखा हमको, प्राइस फिर से हमारा नीचे की तरफ आ गया, नीचे की तरफ आया। अब ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जैसे ही मदर जो आपकी ये वाली कैंडल्स को ब्रेक किया है वैसे हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे, नहीं। देखिए दो यहाँ पर कंफर्मेशन हमें मिल रहे हैं, दो कंफर्मेशन कौन कौन से। सबसे पहला एक तो ये वाली कैंडल अपनी, ये हमारी बन रही है मदर कैंडल, इसको प्राइस ब्रेक करके ऊपर गया तो ये ऊपर निकल जाए, है ना। और नहीं तो फिर यहाँ पर देखिए एक इंगल्फिंग कैंडल फॉर्म हो गई, प्राइस ने इस इंगल्फिंग कैंडल को नीचे की तरफ ब्रेक कर दिया एंड मदर कैंडल की रेंज के अंदर आकर के ट्रेड करने लगा। यही एक वो सिम्टम था जिसको देखते हुए हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था आज का अपना। प्राइस ने ब्रेकआउट दिखा देने के बाद में अगेन हमारी इस मदर कैंडल की रेंज के अंदर में एंट्री ले ली। अब आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो, हाई के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगा दो, जाएगा स्टॉप लॉस चला जाएगा। चांसेस आर वेरी लो कि आपका स्टॉप लॉस जाएगा। उसके पीछे का रीज़न भी आपको मालूम है कि डे टाइम फ्रेम पर भी स्टॉक हमारा बियरिश है। लोअर टाइम फ्रेम पर अगर इसको बुलिश होना है तो वापस देखिए इस मदर कैंडल को ब्रेक करने के बाद में उस रेंज के अंदर क्यों आ रहा है, एक इंगल्फिंग कैंडल फॉर्म करने के बाद में। जैसे ही प्राइस आपका नीचे की दिशा में आ रहा है आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। ये आपके entry confirmation और ये डे टाइम फ्रेम के ऊपर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। स्टॉप लॉस यहाँ के स्विंग पर रख दो। हमने कोशिश की कि ये जो ब्लैक वाली अपनी कैंडल है ना, इसके हाई के ऊपर हम अपना स्टॉप लॉस रखें यहाँ पर, तो थोड़ा सा सेफ सेफ बना रहेगा, है ना। और जो इसके अंदर हमने अपने टारगेट्स लगाए हैं वो इस रेंज पर आकर के हमने अपने टारगेट्स बुक किए थे इसके हाई पर। चौक मॉडल का यूज़ किया एंड जैसे प्राइस ने यहाँ पर अपने कैरेक्टर्स को चेंज करना स्टार्ट किया, हमने अपना ट्रेड वन टू यहाँ पर देखिए ये हुआ ना, जैसे प्राइस ऊपर की तरफ गया ये सारा का सारा जितना पॉइंट है हमारा सिर्फ और सिर्फ ट्रेड से बाहर निकलने का है। अब आप यहाँ से बाहर निकल जाओ। मे भी देखिए यहाँ पर साइड भी हो गया, बट क्या हो सकता था ना, यहाँ से प्राइस हमारा और ऊपर की तरफ जा सकता था, क्योंकि यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक चेंज हो रहे हैं। तो इस वजह से यहाँ से अपना पूरा का पूरा ट्रेड हमने फुलफिल कर लिया, एग्जिट मार दी। सो ओवरऑल हमारा ये trading का सेटअप था आज का। आई होप कि समझ में आओगे। देखिए कुछ बहुत ज़्यादा ये डीप नहीं है या फिर बहुत ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है, सिंपल सी चीज़ें हैं। जस्ट ऑब्जर्व कीजिए, सिंपली ऑब्जर्व कीजिए, इसको आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। कुछ अगर डाउट रहता है, कुछ क्वेश्चन रहता है तो कमेंट बॉक्स में आप लिख देना, उसको ज़रूर से ज़रूर हम कोशिश करेंगे रिप्लाई करने की। ओके, एंड अब बढ़ते हैं आईजी की तरफ। सो आईजी आईजी पर आप चले जाइएगा। देखिए यहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज हैं, introducing the financial market, how does trading work, सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। मतलब एक बेसिक से लेकर के पूरी पूरा बेसिक आपको क्लियर हो जाएगा। ये देखिए कितने सारे चैप्टर्स दे रखे हैं, who is involve in trading, other market participants, buying and selling, what spread mean of trades. Spreads के ऊपर तो हम एक वीडियो बनाएंगे आप लोगों के लिए, वॉल्यूम स्प्रेड्स के ऊपर, उसको समझिएगा। आप वो स्प्रेड्स को देख करके एक नॉर्मल एक बिगनिंग के लेवल पर आपको स्प्रेड समझ में आ जाएगी, है ना। Going to long and short, where to trades go short, quiz, यही ना, यही तो सबसे अच्छी चीज़ लगती है। मतलब इतना सारी चीज़ें आपको समझा देने के बाद में यहाँ पर क्विज मिल जाएंगे, आप करो। यही सब कुछ तो पॉइंट्स हैं जो कि ट्रेड को जब आप लर्न करो, सीख रहे हो, तो यही सारी चीज़ें आप काम में आएंगी, ये हेल्प में आएंगी। बाकी ये स्ट्रेटजी वो स्ट्रेटजी, कोशिश करो कि इस फील्ड में पूरी तरह से एज अ professional ट्रेडर आप बनने की कोशिश करो, है ना। सिर्फ लक मत आजमाओ कि चलो करके देख लेते हैं, जो होगा ठीक है, नहीं होगा तो कोई बात ही नहीं, है ना। ऐसे नहीं, आओ तो पूरी मन से, पूरी मेहनत से, अपना काम छोड़कर नहीं, काम के साथ साथ में इसको भी अपनी लाइफस्टाइल का एक हिस्सा बना लीजिए। Understanding risk and reward, trading options, fundamental, planning, risk management, basic of technical analysis, ये सबसे अच्छा चैप्टर है। trading साइकोलॉजी, इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। trading साइकोलॉजी में देखिए काफ़ी सारे पैटर्न्स हैं। कंट्रोलिंग के ऊपर ही सब कुछ है, कंट्रोलिंग इमोशंस। अब क्या है, जब हम क्लास में बताते हैं तो ये सब, ये इतनी सारी चीज़ें नहीं होती हैं, मतलब अब उसमें हम ये सब नहीं बताएं कि आप controlling emotions that cloud your judgement, developing an unbiased common trading mistakes, ये सब नहीं। अपना फंडा क्लियर है, सिर्फ जो रूल होते हैं अपने वो रूल हमें फॉलो करने, जितने भी रूल हम बताते हैं ना, सिर्फ वो रूल फॉलो करने, ऑटोमेटिक इमोशंस कंट्रोल हो जाते हैं। तो इस चीज़ को देखिएगा। इसका अब आई जी डॉट कॉम आप जाइएगा, गूगल पर आप टाइप कीजिएगा, वहाँ से आपको मिल जाएगा। या कोशिश करेंगे यहाँ से हम लिंक उठा करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख देंगे, वहाँ से देख लीजिएगा। बट लिंक्स के भरोसे नहीं, आप सीधे आई जी डॉट कॉम पर जाइएगा, वहाँ पर आपको पूरा का पूरा पेज मिल जाएगा, है ना, वहाँ से जा करके आप चेकआउट कर लीजिएगा। सो थैंक यू एंड शायद ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। सो अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट trading सेशन में, यानी कि कल जो भी ट्रेड्स वगैरह एग्जीक्यूट करेंगे हम, या फिर जो भी कल की एनालिसिस रहेगी आप लोगों के साथ हम शेयर करने की कोशिश करेंगे। Thanks and we will meet again.